क्या लिखने वाली हैं? ए कुनसा वर्ड है? A. A for apple. आपने पिछने साथ सिखाए ना? ओके. तोड़ी क्या होता है? Capital letters. ओके. अभी हम लिखेंगे Small letter. ए क्या किया? Small letter. क्या हो गया? Small letter हो गया. A है कुनसा लिटर? बराबर. ओके. A. Capital A है. ओके. और A कुनसा वर्ड है? Small letter. ओके. इसे क्या बलते? Small letter. अभी हम क्या लिखने आले? B. कैसे निकला? teacher ने B. आपको आता है ना? ओके. A कुनसा लिटर है? B. B for क्या होता है? B for ball. ओके. अभी हम लिखेंगे Small letter. कुनसा? Small letter. एक कुनसा वर्ड है? एक स्टैंडिन लिखने लिखने. और एक A. आप बॉल निकला. कुनसा? B. Small letter. B. अभी क्या निकलेंगे? C. कुनसा वर्ड है? C. C for क्या होता है? ओके. C for cat. बराबर. अभी C for cat. और small c. ओके. आगे निकलने के लिए? हाप सर्कल निकलना है. आपने पिछले साल सिखाएंगा? ओके. अभी क्या? इसके बाद कुनसा वर्ड आता है? कौन बोलने वला है? हाँ. बराबर. कुनसा आता है? D. आता है. कुनसा वर्ड आता है? D. D. D for dog. क्या निकलना है? पहला वर्ड कुनसा है? A. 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 B. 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 C. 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 D. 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 D के बाद कुनसा वर्ड सता है? D. D के बाद आता है? E. कैसे निकला टीचर ने? एक स्टैंडिंग लाइन दी. और तीन स्लिपिंग लाइन दी. ओके? यह क्या हो गया? Capital E. और आभी small e निकलने वाले. आगया? हाँ. सेर्कल निकल लिया. और उसको क्या क्या? नॉट क्या. तो क्या हो गया? Capital E. E से क्या होता है? elephant. A. अभी क्या निकलेंगे? E के बाद क्या आता है? कुन सा वर्ड? बराबर. E के बाद आता है? F. F फॉर? फीश. ओके? F फॉर क्या आता है? फीश आता है. और A. Small f निकला. ओके? अभी हम एक बाद यह लर्ण करेंगे. ओके? बोल रहे ना सब लोग? Capital A. Small A. Capital B. Small V. Capital C. Small C. Capital D. Small D. Capital E. Small E. Capital F. Small F. यह आपको टू टाइम्स लर्ण करना है और राइट करना है. ओके? क्यूंकि आपको सब को लिख निकले आना चाहिए ना? इसलिए आप करेंगे और पैरेंट्स को ही बोलना है. ओके? बाद!